Finally Pokemon Horizons का Episode 2 मैंने देख लिया है, वो भी Hindi Language के अंदर, अभी भी मुझी यार यकिन नहीं हो रहा है, कि Pokemon Horizons, Pokemon की Latest Series, Season जो है, इंडिया के अंदर आ रहा है, वो भी Hindi में, लेकिन हाँ, यह आ चुका है, इसकी Language कैसी थी, Story कैसी थी, Animation कैसा था, डबिंग में कुछ लफड़े किये, पहले वाले Episode से Downgrade है, या फिर Upgrade है, बताएगा मैं, एंड तुम इसको Phone पर कैसे देख सकते हो, Officially, Legally, YouTube पर ये भी बताएगा, तो सुरू करते हैं, सबसे पहले, बात करते हैं, Episode के Synopsis के बारे में, कि Episode कैसा था, तो Episode की कहानी जो है, Episode 1 के End से सुरू होती है, जहांपर लिक इस Pandate के अंदर Pokemon रह रहा है, पाई या जिसको ये बात पहले से पता नहीं थी, वो कितने ज़्यादा चोक गए होंगे, लेकिन ये Pokemon गायब हो जाता है, और लिकों निचे करने वाली होती है, तो भी अपने नोजवान प्रोफेसर आते हैं, लिकों को बचाते हैं, और अपन कोई ना हमाई specific चल रही होती है, कुछ प्रोब्लम आती है, लेकिन तभी M.A.T.O. यहां पर आ जाता है, और हमको एक legendary battle देखने को मिलती है, M.A.T.O. and Pikachu के बीच में, पाई पिकाचु का मुकाबला क्या था यार, Pikachu को देखकर मजा आ गया, क्या Pikachu का battle दो हमको देखने को मिल रहा है, बहले अपने यहां पर Ace का Pikachu नहीं है, लेकिन यह Pikachu भी किसी से कम है, क्या, Captain Pikachu की personality, अपने Ace की Pikachu की personality से बिलकुल अलग है, लेकिन हा, Ace की Pikachu की याद आती है, वह एक real anime था, मैं उसको अलग anime मानता हूं, इसको अलग anime मानता हूं, Ace का बाई का बताएगा मैं, लेकिन अभ जो attack कराती है, जो animation वहाँ पर आया था ना, आपाई, मज़ा आ गया, end में spigatito निचे गिर जाता है, लेकिन anime थे उसको बचा के लेके बाग जाता है, यह बंदा बुरा भी लगता है, अच्छा भी लगता है, लेकिन इतना evil भी नहीं है, तो हां, देखने में मज़ा आ रह में, and to improvisation वह करते हैं, वह literally काफी amazing होता है, चार चान लगा देता है, डबिंग के अंदर, जैसे की, लिको को गुडिया बोलना, I kind of like it, because यह गुडिया बोलना अच्छा लगता है, वह बच्ची है, छोटी बच्ची है, main heroine है, और उसके बेज़ती भी हो जाती है, और हमें मजा भी आता है, तो यह बात मुझे अच्छी लगी, लेकिन एक बात मैंने पहले भी बोली थी, इस pokemon का name change मत करो, और especially, जो pokemon already established है, पहले introduce हो चुके, वो काम मत करो, लेकि इन्होंने वही काम दोबारा कर दिया है, actually या, बाकी country's में काफी common है, का country के हिसाब से pokemon का name रखा ज लेकिन ये काम अब हो रहा है, इसका मतलब क्या है, जो pokemon के name हम पहले से familiar है, उसके name change हो रहे है, और हमको या, पचा पाना, digest कर पाना, possible नहीं हो पा रहा है, विकोज यार, हमको लग नहीं रहा है, कि या, ये pokemon तो वो था, थोड़ा अजीव लगता है, जैसे कि या, noctowl का name निसी ओल रखा गया है, जो कि हाँ, अच्छा है, उतना बुरा नहीं है, ओशेव जितना, noctowl और निसी ओल लगब सेम प्रणाउसेशन लगते हैं, तो ये अच्छा लग रहा है, मुझे, उतना बुरा नहीं लग रहा है, लेकिन फ्यूगो पोकेमोन का name कुछ भी रखते सेंस बन जाता, लेकिन गर्मच अच्छा नहीं लग रहा है, ये क्रिंज मुझे फिल गवा, कि या गर्मच इनको नहीं करना चाहिए था, इनका नेम को बिल्कुल फ्यूगो की तरह साउंड करना चाहिए था, जैसे कि फ्यूगर्मच रख देते तो अच्छा लगता, फ्य हाँ, एफ से सुरू करना चाहिए था, बाट या हम धिर धिरे आजद होई जाएगी, जिन लोगों ने पहली बार फ्यूगो को नाम सुना है, उनको तो गर्मच अच्छा ही लगा होगा, और शुक्रिया, दिल से शुक्रिया, तुमारी में चर्ण सपर्स करना चाहता हूँ पोकेमोन वालो, कि तुमने पीकाचु का नाम नहीं बदला, भाई यार, पीकाचु एंचाइजर का नेम सेम टू सेम है, जो कि सो करता है, पोकेमोन पोपुलर हो, तो क्या कुछ नहीं हो सकता, तो हाँ, यह मुझे अच्छा लगा, लेकि इन्होंने एक और चीज को बदल यारि कि जो इनके सिपका नाम है, वो इंग्लिस डब के अंदर, ब्रेव असागी है, और अपने हिंदी डब के अंदर नाम रखा, ब्रेव ओलिवाईन, जो कि अच्छा लग रहा है, ऐसा लगी नहीं रहा है, कि इन्होंने बदला है, अटेक के बारें बात करें, तो यार, वही, बीटर ब्लेड को इन्होंने चेंज कर दिया, सेतान की तलवार, जो कि इन्होंने पहले भी किया, जो कि अब सो कर रहा है, मुझे जान तक लग रहा है, क्यार ये एसा ही करेंगे, बीटर ब्लेड पूरे सिजन के अंदर, सेतान की तलवार बनने वाला है, और उमीद क को दो बार देख पाओगे, अगर तुमने पहली बार मिस करजा, साड़े नो बजे, तो तुम तुम इसको डई बजे देख पाओगे, तू ठाटी को, टीवी के उपर हंगामा के उपर रिपिट टेली कास्ट आएगा, अगर तुम उसको भी मिस कर दोगे, या फिर तुम आप यह होता है असली मजा, यह होता है सारे फेंस को मजे देना, यह होता है फेंस की ख्वाइसों को पूरा करना, जो पोकेमोन XYZ करनी पाया, वो पोकेमोन होराइजन्स ने कर दिया, हम सभी फेंस के लिए, या एपिसोड टू तुमें कैसा लगा, या फिर अब देखोगे, मुझे थब तक के लिए, बाई बाई